नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel Him Info Centre में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे SSC MTS भर्ती के बारे में, जो कि वैकेंसी निकली हुई है और इसके फॉर्म जो है वो भरे जा रहे हैं। अगर आपने नहीं भरे हैं तो आज ही भर दें। 30 अप्रैल इसकी अंतिम तिथि है आवेदन करने की, तो मौका ना गंवाएं, जल्दी से अप्लाई करें। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको SSC MTS की एज लिमिट के बारे में, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए इसके लिए, हाउ टू अप्लाई, आपको अप्लाई कैसे करना है, एग्जामिनेशन का प्रारूप किस तरह का रहने वाला है और किस तरह का एग्ज़ाम इसमें होता है, तो आपको सब कुछ बताया जाएगा। तो आगे वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और bell icon को भी प्रेस कर लें। तो चलिए बिना किसी देर के शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पर SSC MTS 2022 की जो वैकेंसी निकली है MTS स्टाफ के लिए, मल्टीटास्किंग स्टाफ, ठीक है। The staff selection commission SSC will hold the multitasking non technical staff examination 2022 for recruitment of MTS and Havildar CVIC and CBN। तो जो हवलदार CVIC और CBN है इनकी वैकेंसी निकली है और मल्टीटास्किंग स्टाफ की वैकेंसी निकली है। तो position in different ministers ministries, ठीक है, तो अलग अलग मंत्रालयों में और विभाग जो भारत सरकार के होंगे उनमें अलग अलग ऑफिसेज में इनकी नियुक्ति की जाएगी। The SSC multitasking 2022 exam in computer based mode, तो ये एग्ज़ाम जो होगा आपका वो कंप्यूटर बेस्ड होगा, ठीक है। The SSC MTS 2022 online registration process will be start from March, तो मार्च से ये स्टार्ट हो चुका है वैसे, पर इसकी लास्ट डेट जो है वो थर्टीएथ अप्रैल है, तो अभी आपके पास काफ़ी टाइम है, तो आप इसको फिलअप कर सकते हैं, ठीक है, अप्लाई कर सकते हैं SSC MTS के लिए। तो नीचे इसकी वैकेंसी के बारे में बात करें तो वैकेंसी इसकी दी गई है मल्टीटास्किंग स्टाफ MTS जो है वो विल बी इंटीमेटेड लेटर, और बाकी हवलदार इन CVIC and CBN जो है वो 3603 वैकेंसी है इसकी, और टोटल 10,000 प्लस वैकेंसी है। तो मान के चलिए आपकी जो मल्टीटास्किंग स्टाफ होगा उसकी वैकेंसी होगी साढ़े छः हज़ार के करीब, ठीक है, साढ़े छः सात हज़ार लगा लीजिए आप, टेन थाउजेंड प्लस वैकेंसी है। तो एज लिमिट की बात करते हैं आगे, तो एज लिमिट इसमें दी गई है 18 से 25 साल, और cut off date that is candidates born not before दो एक उन्नीस सौ सत्तानवे से पहले जो है वो उनका जन्म नहीं होना चाहिए, ठीक है, एंड नॉट लेटर देन एक एक दो हज़ार चार, और एक एक दो हज़ार चार के बाद नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो 18 से 25 साल के बीच में उम्र होनी चाहिए, 18 से 27 years as on cut off date, candidates born on before दो एक उन्नीस सौ पचानवे एंड नॉट लेटर देन एक एक दो हज़ार चार, ठीक है। तो रिलैक्सेशन इसको इनमें दी गई है पाँच साल की relaxation S C S T category वालों को, ठीक है, और ओबीसी वालों को तीन साल की and ten years for PWD। तो पे स्केल इसका जो है वो रहने वाला है आपका पे बैंड वन जो है वो बवंजा सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ के बीच में और ग्रेड पे अठारह सौ, ठीक है। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात कर लें आगे, तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में टेंथ क्लास एग्जामिनेशन है, ये है candidates must have passed minimum matriculation tenth class examination equivalent qualification from a central government recognition board, ठीक है। तो all candidates who are declared qualified by the commission for document verification will be required to proceed produce the relevant certificates such as marksheets, provisional uh, certificate etcetera for uh, completion of matriculation or equivalent in original as a proof of having acquired the minimum educational qualification, ठीक है। तो इसमें कुल मिला के ये दिया गया है कि मैट्रिकुलेशन बेस पर आपकी जो है वो एग्जामिनेशन होगी और जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप जब उसको क्लियर कर लेंगे, क्वालिफाई कर लेंगे, तो आपको जो है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा और उसमें जो है वो आपको सभी अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाना पड़ेगा, ठीक है। तो failing which he candidate such candidates will be cancel by the commission. जो इसमें फेल हो जाता है, अपने डॉक्यूमेंट जो है वो ओरिजिनल नहीं वहाँ पे प्रेजेंट कर पाता है, तो उसमें क्या किया जाएगा, उसका कैंसिल कर दिया जाएगा कमीशन के द्वारा, ठीक है। सब उसका जो सबमिशन है वो कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट है एप्लीकेशन फ़ीस। तो एप्लीकेशन फ़ीस इसमें कितनी है, सौ रुपया, only for general and OBC category candidates. तो ओबीसी और जनरल के लिए सौ रुपया है और अदर कैटेगरी में नो फीस है, ठीक है। The exam fee may submit the requested fee through state online और ऑफलाइन पेमेंट मोड, ठीक है। तो सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है पहले। The last year SSC MTS exam 2021 conducted in two parts. तो पहले जो लास्ट ईयर में 2021 में हुआ था वो टू पार्ट्स में हुआ था, paper one and paper two. तो पेपर वन में क्या है, पेपर वन में है will consist of objective type multiple choice question only. जैसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप, वैसा पेपर वन होने वाला है। तो इसमें 0.25 जो है वो नेगेटिव मार्किंग भी दी गई है। अगर आपका आंसर को गलत होता है तो 0.25 नंबर आपके कटेंगे, ठीक है। तो पार्ट वन में हम देख लेते हैं क्या क्या सब्जेक्ट हैं। जनरल इंग्लिश से आपको 25 मार्क्स का आएगा, ठीक है, 25 मार्क्स का जनरल इंग्लिश से, और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग इससे आएगा 25 नंबर का, और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड इससे आएगा 25 नंबर का, और जनरल अवेयरनेस जनरल नॉलेज से आएगा 25 नंबर का, ठीक है। तो कुल मिला के 100 नंबर का आपका ये पेपर रहने वाला है। आगे बात कर लें पेपर टू की। तो जो टू पेपर पेपर नंबर दो आपका होगा उसमें डिस्क्रिप्टिव होगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन इसमें मतलब दिया गया है कि आपका जो है वो ऑब्जेक्टिव नहीं होगा, सब्जेक्टिव टाइप होगा। आपको एक एसे राइट करना पड़ेगा इसमें, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे दिया गया है required to Written write short essay letter in English और एनी लैंग्वेज, तो आप इंग्लिश में या किसी अन्य लैंग्वेज में वो लिख सकते हैं, ठीक है। जो एट्थ जो हमारे संविधान में दी गई है लैंग्वेज, उसके आधार पे आप लिख सकते हैं, मतलब हिंदी में या इंग्लिश में या किसी अन्य लैंग्वेज में आप लिख सकते हैं। तो शॉर्ट ऐसे पचास मार्क्स इसके मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है हाउ टू अप्लाई, तो अप्लाई कैसे करना है आपने। Application must be submitted in online mode only and at SSC official website. तो इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है ssc.nic.in पर आप जाके वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नीचे मैं बताऊंगा कि अप्लाई कैसे करना है। The last date of registration online application तीस चार दो हज़ार बाईस अप टू ग्यारह तीस रात के, ठीक है। तो how to apply SSC MTS, तो कैसे अप्लाई करना है। स्टेप वन, यहाँ पे थ्री स्टेप्स में आप, आपको बताया गया है कि अप्लाई कैसे करना है। फर्स्ट, रजिस्टर करना है आपने SSC online registration through ssc.nic.in/registration/home and log in करना है आपने, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन हो जाएगी आपकी, फिर आप लॉगिन करेंगे उसमें। तो लॉगिन करने के बाद आपने क्या करना है, visit SSC online application portal, इस इसमें जाना है आपने, ठीक है। जब आप लॉगिन हो जाएंगे उसके बाद आपने क्लिक करना है अदर्स पे, ठीक है। अदर्स पे क्लिक करना है button and then choose multitasking non technical staff examination, ठीक है। और उसमें अप्लाई लिंक होगा, आपने उस लिंक पे क्लिक करना है तो आपके सामने जो है वो एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा। तो आपने वो फॉर्म फिल करके ऑनलाइन सबमिट कर देना है। तो इस तरह से आपका जो है वो अप्लाई हो जाएगा एमटीएस के लिए, ठीक है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी थी, मैंने आपके साथ शेयर की है, आप ज़रूर इसे अप्लाई करें। साथ साथ में आपको जो है वो हर तरह से गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई करना है, चाहे वो स्टेट की हो सेंटर की हो, आपको कोई भी अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करना है, ठीक है। किसी भी अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करना है। और हमारे चैनल से आप जुड़े रहें नए नए jobs की अपडेट पाने के लिए, और जो आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हम वो आपको वीडियो में ज़रूर बताएंगे और आपके लिए मॉक टेस्ट भी लेकर आएंगे। तो दोस्तों गवर्नमेंट jobs की अपडेट पाने के लिए और मॉक टेस्ट से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखें अपना। जय हिंद, जय भारत।